हेलो फ्रेंग्स स्वागत आपको सालोच के चिन में आज हम चानाधार पूरी बनाएंगे ये बहुत जल्दे से बन जाते हैं और खाने में बहुत ही स्वाधिस लगते हैं आप आप इस्पूरी को सफर में बीझ लेजा सकते हैं यह भी छयकती है और बहुत जलदे के से बन जाती है बुरी बनाना लग अहां पर शिया अधा कब चना लिया हैं नमक स्वाघ कर लेंगे अधा चमच्रम्क्ष्म आध्रक बनाने के लिए सबसे पहले हम चनादाल लेजन अध्रक हरी मिर्च और प्याच का पेस्ट बना लेते हैं कि यहां पर मैंने चानादार लेशन अद्रक और प्याज को एकदम बारिक पीस किया है आप देख सकते हैं मैंने इसे पेशने में थोड़ा सा पानी डाल रहा है अब इसे हम कुटिवी लाद मेश चालेंगे कसूरी मेथी कि अजवायन और जीरा नमक घी और के सारे चालें से मिक्स कर देंगे हिए है कि यहां पर मैंने शाषी चीजों को अच्छे से मिक्स कर दिया है अब इसमें घ्रभषच आठा Labjana कर किसका डो बना लेंगे अधि पानी डाल के नहीं गूटे का है इस तरीके से थोड़ा थोड़ा आटा डाल कर हम इसका डो बना लेते हैं अपने जड़ुरत के हिसाब से कि अब है अब देख सकते अभी आटा है हापे काफी गीला है तो इसमें से थोड़ासा आटा और मैं और अट करेंगे हैं कि इस यहां पर आटे को गूथ लिए यहां पर मैंने जितना आटा लिया था सारा अटा इसमें लगा है अब इसके पर हम थोड़ा थोड़ी देख के लिए यहां पर 10 मिट हो चुक्या है आठाचे से सेख हो गया है अब इसकी हम पूरी बनाएंगे पूरी बनाने के लिए सबसे पहले हम छोटी-छोटी दोईया बना लेते हैं कि इस तरीके से पूरी आप अपने हिसाब चे थोड़ा सा मोटी या थोड़ा सा पत्ली रख सकते हैं आपको जैसी पसंद है यहां पर मैंने सारी लोई को बना लिया है अब इसे हम गोल कर लेंगे इस तरीके से अब अब इसके हम पूरी पेलेंगे इस तरीके से थोड़ा सा तेट अगा लेंगे तक पूरी पेलते समय चिपके ना और इस तरीके से हम इसे बेल लेते हैं हमें इसे बहुत ज्यादा पत्ला नहीं करना है आप देख सकते हैं मैंने इसे कितना मोटा रखा है इसी तरीके से हम सारी पूरी को बेलके तयार कर लेते हैं अब मैंने शारी पूरी को बेलके तयार कर लिया है अब पूरी को तलेंगे तो तला पार आप दिया है तेल यहां पर अच्छा से गरम हो गया है अब इसमें हम पूरी जालेंगे इस तरीके से हलकालका दबा देंगे ताकि पूरी अच्छे से पूल जाये अब इसकी साइड को हम चेंज कर देते हैं आप देख सकते हैं पूरी आपे कितने अच्छे से फूल रही है दोनों तरफ से हम अच्छा कलर आने तक पूरी को तर लेते हैं तरीके से यहां पूरी दोनों तरब अच्छी से जिग गई है अब इसे हम निकाल लेते हैं इसी तरीके से हम बैकी की पूरीयों को भी तर लेते हैं कर दोनी की तर लेते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो को इस तरीके से यहाँ पर मैंने सारी पूड़ियों को तलगी तयार कर लिया है आप देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छे बने हुए है यह खाने में बहुत ही स्वादिश लगता है आप इसे अपने मंद पसंद की सब्जी के साथ खा सकते हैं चबने के साथ भी खा सकते हैं आप सब्सक्राइब करें करे ili को कहीत सब्सक्राइब रोच हुआ कि आपब कुझा कैसे लगी धन्यवाद